यूपी के cm yogi adityanath ने प्रयागराज में कहा कि भाजपा चार चरणों के मतदान के बाद बहुमत के आंकड़े के करीब पहुंच गई है। साथ ही योगी ने दावा किया कि सात चरणों के मतदान के अंत तक 300 सीटों का लक्ष्य हासिल करते हुए सरकार बनाएगी। वहीं विपक्ष को लेकर सीएम ने कहा कि विपक्ष के कार्यालयों में अभी से भूत नाचने लगे हैं। सपा बसपा के नेता अभी से विदेश की बुकिंग कर चुके हैं। इसके साथ उन्होंने विरोधियों पर निशाना साधते हुए कहा कि विपक्ष ने 11 मार्च को अपने विदेश भागने का पहले से इंतजाम कर लिया है। विपक्ष अपनी टिकट बुक इसलिए करा रहा है क्योंकि उन्हें परिणाम पता है। बुलडोजर हमारे विकास का प्रतीक भी है और माफियों में भय पैदा करने का भी एक तरीका है। वहीं yogi adityanath ने कहा कि 2017 के दौरान यूपी में बेरोजगारी दर लगभग 18 फीसदी थी, लेकिन अब यह 2 फीसदी से कम है। पिछली बार हमने 5 लाख नौजवानों को सरकारी नौकरी दी और 2 करोड़ नौजवानों को रोजगार दिया। इस बार हम उत्तर प्रदेश के सभी परिवार के एक सदस्य को रोजगार देंगे। मुख्यमंत्री yogi adityanath ने कहा कि अगर सपा बसपा की सरकार होती तो पूरा वैक्सीन ब्लैक मार्केट में बिक जाता। हमने सभी को वैक्सीन दी, फ्री वैक्सीन दी। हमने महीने में 2 बार राशन दिया। 2017 से पहले ये पैसा सपा बसपा के इत्र वाले मित्र के घर चला जाता था। और चित्रकूट में बिजली को लेकर विपक्ष पे कसा तंज, कहा कि चित्रकूट में 2017 के पहले क्या बिजली मिलती थी? 2017 के बाद चित्रकूट में बिजली मिल रही है, कोई भेदभाव नहीं हो रहा है। पहले ईद और मुहर्रम में बिजली आती थी और दिवाली व होली में बिजली नहीं आती थी। उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में सियासी दांव पेच का दौर जारी है। इस वक्त समाजवादी पार्टी पूर्वी क्षेत्र यानी पूर्वांचल में भारतीय जनता पार्टी के मजबूत सामाजिक समीकरण को नुकसान पहुंचाने की पूरी कोशिश कर रही है, जबकि सत्तारूढ़ दल अपने जातिगत समीकरण को नुकसान पहुंचाने से बचाने के पूरे प्रयास कर रही है। भाजपा के सहयोगी रहने के बाद अब सपा के साथ आई ओम प्रकाश राजभर के नेतृत्व वाली सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी अपने समुदाय के मतों का एक बड़ा हिस्सा खींच सकती है। शिवपुर सीट भाजपा और सपा दोनों के लिए महत्वपूर्ण है, जहां 2017 में चौवन हजार से अधिक मतों से जीत वाले उत्तर प्रदेश के मंत्री एवं भाजपा उम्मीदवार अनिल राजभर के सामने सपा ने सुबह सपा की ओर से ओम प्रकाश राजभर के बेटे अरविंद राजभर को खड़ा करके मुकाबले को दिलचस्प बना दिया है। गांव में सुबह सपा और भाजपा दोनों दलों के झंडे कुछ राजभर परिवारों के घर के ऊपर लहरा रहा है। गांव के रामनिवास राजभर कोरोना वायरस के दौरान उनके परिवार को मुफ्त राशन सुनिश्चित करने के लिए सत्तारूढ़ दल की सराहना करते हैं, तो उनके रिश्तेदार अरविंद राजभर क्षेत्रीय दल का जिक्र करते हुए बिरादरी के नेता अरविंद का समर्थन कर रहे हैं। इस परिवार के एक सदस्य ने कहा, हमारे मत हर जगह बटे हुए हैं, अब आगे क्या होगा ये तो वक्त ही बताएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा, हमें आपके कमेंट का इंतजार रहता है। और देश दुनिया की तरीन ताज़ा खबरों से रूबरू होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक कर लीजिएगा। धन्यवाद।